गूगल कैम दोस्तों ज़्यादातर लोग अभी के टाइम पे यूज कर ही रहे हैं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास में है गूगल कैम, और जो कि मैं अभी यूज कर रहा हूँ। और आज के इस वीडियो में आपको एक यूनिवर्सल इसके सेटिंग के बारे में डिटेल से बताने वाला हूँ, जिससे आप जो सो अपने गूगल कैम से और भी बढ़िया अच्छे तरीके से इमेज कैप्चर कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको लेके चलता हूँ। ये जो सो बेसिकली वीडियो होगा ये वो सेवन पॉइंट के ऊपर में है दोस्तों। गूगल कैम सेवन पॉइंट के ऊपर आपका गूगल कैम होना चाहिए, जो भी पोर्ट आप यूज कर रहे हैं। और ज़्यादातर most of the case Google cam के अंदर में आपको ये सारे सेटिंग प्रेजेंट मिल जाएंगे। और एक तरीके से ज़्यादातर फ़ोन्स में आपको जो मैं बता रहा हूँ वो चीज़ आप कंसिडर करो तो काफ़ी सारे फ़ोन्स में ये I mean apply भी होता है। तो चलिए सबसे पहले अगर आप सेटिंग के अंदर में आएंगे दोस्तों तो आपको दो तीन चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर आपके फ़ोन के अंदर में मल्टी लेंस है तो दोस्तों जो पोर्ट किया गया होगा उसके अंदर में आपको दोस्तों सेंसर या फिर मल्टी लेंस का सपोर्ट ऑक्सिलरी लेंस करके देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमारे पास में जो सिंगल लेंस वाला है, मतलब डू लेंस है लेकिन सिंगल लेंस ही काम करता है पोको एफ वन के अंदर में। तो इसलिए यहाँ पे हमारे पास में मॉडल है। तो आप देख सकते हैं बैक कैमरे में आ, ऐसे तो दोस्तों जब पोर्ट किया जाता है I mean कैमरे को तो आपके फ़ोन के लिए जो बेस्ट होता है वही यूज किया जाता है, बट आप यहाँ पे hit and trial method use करके कुछ डिफरेंट भी यूज कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, जो कि आपको बढ़िया और लग जाए। इसके अलावा दोस्तों एक और मेन इंपॉर्टेंट होता है, ये है H D R enhance frame. दोस्तों यहाँ पे ये जो चीज़ डिपेंड करता है आपके फ़ोन के प्रोसेसर के ऊपर में डिपेंड करता है कि ये क्या होता है कि जैसे 18 मैंने चूज किया होता है, मतलब कि 18 फोटो को एक साथ में क्लिक करेगा एंड then उसके बाद में उसको मर्ज करेगा, तो इसके अंदर में प्रोसेसिंग पावर लगता है लगता है। दोस्तों अगर आपका फ़ोन जैसे कि स्नैपड्रैगन 700 सीरीज वाला या फिर 600 सीरीज वाला है तो दोस्तों उस कंडीशन में मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप 10 रखो या फिर आप 8 या फिर आप 6 या 5 भी रख सकते हो। हालांकि 10 जो है हमारे फ़ोन में काफ़ी स्पीड अप हो जाता है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये चीज़ क्या होता है। जैसे मैंने 10 रखा है तो अभी जैसे मैं क्लिक करूँगा तो ये तो थोड़ा स्पीड में हो गया, आप देख सकते हैं स्पीडली ये क्लिक हो गया और यहाँ पे एच डी आर मर्ज भी हो गया है। वहीं पे अगर मैं दोस्तों इसको क्या कर देता हूँ, यहाँ पे 18 कर देता हूँ, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ 18 मैंने फ्रेम कर दिया। तो अभी अगर मैं इमेज क्लिक करता हूँ तो ये देखिए ये काफ़ी टाइम ले रहा है। तो यही डिफरेंट होता है दोस्तों यहाँ पे एच डी आर इनहेंस का। तो जिस हिसाब से आपका फ़ोन है और कैपेबिलिटी है तो ये एक और जगह पे भी दिक्कत देगा। अगर आपने हायर फ्रेम्स चूज किया हुआ तो दोस्तों आपको फ़ोटो तो एकदम डिटेलिंग बहुत अच्छे से देगा, मीन शैडो वगैरह काफ़ी अच्छे से डिटेल रखता है। लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें दो तीन फोटो एक साथ में ले लेते हैं तो दोस्तों वो जो है सो दिक्कत कर जाता है आपका, वहाँ पर मर्जिंग चलता रहता है, प्रोसेस चलता रहता है। उसके बाद में आप जो है वहाँ पर फोटोज़ कैप्चर नहीं कर पाते हैं एक साथ में। ये देख लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी टाइम ले रहा है अभी बीच में, तो यही चीज़ होता है दिक्कत एक, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे देखो डी सी पी आई, ये जो है सो D C I P three colour gamma होता है। इसके अंदर में क्या होता है कि आ, ये कलर स्पेक्ट्रम है दोस्तों। एक ये आपको मैं एक सजेस्ट करूंगा कि इसके अंदर में अगर आप एक्टिवेट करके रखते हो तो आपको सैचुरेशन ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे डिपेंड करता है दो चीज़ें, रेडमी और रियलमी के फ़ोन्स में एक डिफरेंस है, रियलमी के फ़ोन सैचुरेशन को बहुत ज़्यादा ग्रैब करता है, तो उस कंडीशन में आप D C I P three को बंद करके रखो, रेडमी के फ़ोन्स में इसको एक्टिवेट करके रखो ताकि आपको जो सो वाइब्रेंट कलर मिले। लेकिन कई कई बार पे ऐसा है दोस्तों, जब पोर्ट्रेट इमेज क्लिक कर रहे हो तो उस तरीके उस टाइम पे आप इसको बंद कर दो तो बेहतरीन रहेगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे डिसेबल पोर्ट्रेट मोड, देखो ये तो सभी जानते हैं, जो पोर्ट्रेट मोड होता है पोर्ट्रेट मोड के अंदर में दोस्तों आपको थोड़ा सा जूम हो जाता है, उसको डिसेबल करने के लिए ऑप्शन बेस्ट है, क्योंकि जूमिंग होना और ना होना डिपेंड करता है दोस्तों। देखो जूम होना अगर आपके पास में ऑक्सिलरी डिफरेंट लेंस है पोर्ट्रेट के लिए तो ये दूसरे कैमरे के अंदर में अच्छे से काम करता है, लेकिन सिंगल लेंस के अंदर में दोस्तों मैं आई मीन जो मुझे लगता है कि ये डिसेबल करके रखो तो बेहतरीन रहेगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके पास में और भी ज़्यादा कुछ फिक्सेज करने हैं, जैसे कि हो गया मैक्सिमम ब्राइटनेस, अगर आपको दोस्तों जैसे ये स्क्रीन के व्यू फाइंडर मोड के लिए है, एंटी बैंडिंग यहाँ पे मैं आपको 50 हर्ट्ज बोलूँगा रखने को, क्योंकि हमारे इंडिया के अंदर में दोस्तों 50 हर्ट्ज का इलेक्ट्रिसिटी जो है दिया जाता है और सर्कुलेट किया जाता है, जिसके अंदर में आपको बैंडिंग कम आएगा। 60 हर्ट्ज कोई कंसिडरेशन नहीं है। फोर्स मर्ज ऑलवेज ऑन रखो, इसका मतलब होता है कि जब भी आप, जब आप जूम करके इमेज क्लिक करोगे तो उस कंडीशन में वो दोस्तों दो तीन इमेज को अलग अलग डिफरेंट जूमिंग लेवल पे क्लिक करके उसके बाद में उसको मर्ज करता है, ठीक। इसके अलावा अगर आपका phone I mean camera जो क्रैश कर जा रहा है बार बार, तो उसके बाद में आपको फिक्स लैग को, ये लैग फिक्स किसी किसी कैमरे के अंदर में होता है, ज़्यादातर कैमरे के अंदर में नहीं होता है। अगर आपके है तो दोस्तों इसको एक्टिवेट भी कर सकते हो, डीएक्टिवेट भी, ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर में, ठीक है। अभी आता है दोस्तों इसके नीचे, अभी है यहाँ पे दो चीज़ें, गूगल का A W B, A W B का मतलब होता है ऑटो वाइट बैलेंस। अब देखो यहाँ पे किसी सिनेरियो में जैसे कि अगर आपको वाइट बैलेंस अच्छा रखना है, डिपेंड करता है दोस्तों सी ए सिचुएशन के ऊपर में। ऑटो वाइट बैलेंस मतलब है कि आप जो सो किस तरीके से क्लिक कर रहे हो। यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में सेंसर्स जैसे I am x का है, 586 वाला, 48 मेगापिक्सल वाला है, तो दोस्तों उस कंडीशन में आपको जो सोनी I am x पे भी रख सकते हो। हालांकि ऑटो मोड में बेहतरीन रहता है, लेकिन किसी किसी सिनेरियो में यहाँ पे मैंने देखा है कि मैनुअल रखना ज़्यादा बेहतरीन बेटर होता है, ठीक है। अभी आते दोस्तों देखो एक्सपोजर वगैरह इस चीज़ों का <coughs> अगर आप नहीं छेड़ोगे तो बेहतरीन रहेगा, लेकिन अगर आप चाहो तो इसको भी I mean छेड़छाड़ कर सकते हो। ये जो सो nightmode के टाइम पे ज़्यादा काम आता है। अगर आप इसके अंदर में दोस्तों ये एक तरीके से ऑटो एक्सपोजिंग मोड है, कितने देर के लिए एक्सपोजिंग है, एक शटर स्पीड आप समझ सकते हो, मतलब कि कैमरे के अंदर में शटर स्पीड होता है, वही चीज़ है ये। तो कितना देर के लिए आपका शटर स्पीड ओपन रखना है, क्लोज रखना है, ये चीज़ें आपको यहाँ पे शटर स्पीड में आ जाएगा। अभी आता है दोस्तों एक्सपोजर कंपनसेशन मेन, वैसे इसको जीरो पे रखो तो बेटर है। अगर आपका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा हो रहा है तो दोस्तों आप इसको माइनस में ले जाओ, अगर आपको बहुत कम हो रहा है तो थोड़ा सा आपको इसको प्लस में ले जाना है, ठीक। अभी आता है एक्स्ट्रल मोड। एस्ट्रल मोड का मतलब है दोस्तों आपको कितना देर के लिए एस्ट्रल मोड के अंदर में इमेज कैप्चर करना है, जो हमारा सेंसर ओपन रहता है और पूरा का पूरा जो शटर स्पीड ओपन रहता है। तो इस कंडीशन में दोस्तों मैं जो यहाँ पे थर्टी सेकंड रखता हूँ मैक्सिमम वाला, ठीक है। और ये इन चीज़ों को आप छोड़ ही दो। अभी आते हैं दोस्तों यहाँ पे enable lip patcher system button. अगर आप चाहे दोस्तों तो इसको इनेबल कर सकते हैं, और इसके लिए आपको जो सो लिप पैचर इसके जो आपका पैचिंग होता है वो एक डिफरेंट लेवल पे दोस्तों देखो, एक जनरल यूजिंग के लिए अगर आप इसको ना चलो तो बेटर, I mean better है, इसको बंद करके रखो। लेकिन हाँ, आपको इसको सब मर्ज और ये ए डब्ल्यू बी इस दोनों बटन को आप एक्टिवेट कर लो अगर आपके इसमें मैंने ऑप्शन दे रखा है तो। अभी आता है दोस्तों ऑक्सिलरी कैमरा, मैंने आपको बताया था पहले भी, अब अगर आपके फ़ोन के अंदर में दो तीन लेंस है तो इसको एक्टिवेट करना होगा। उस कंडीशन में आपको टेलीफोटो वाइड लेंस को आपको यहाँ पे शो बटन करना है और देन उसके बाद में इसको एक्टिवेट करना है। हालांकि हमारे फ़ोन्स के अंदर में दोस्तों ये दोनों लेंसेज नहीं है, तो इसलिए मैं इस दोनों को ही बंद करके रखा हूँ, ठीक है। अभी आता है दोस्तों एक और चीज़, यहाँ पे portrait save to D D C I M, मतलब कि पोर्ट्रेट मोड जब भी आप क्लिक करते हो पोर्ट्रेट इमेज तो आपका एक फोल्डर बन जाता है, लेकिन उस फोल्डर्स को हटा करके एक मीन जो D C M, D C I M है उसी फोल्डर के अंदर में सारे इमेज रखने हैं, दोनों के दोनों पोर्ट्रेट वाला, तो ये क्लिक कर दो, ये इसको एक्टिवेट कर लो। लेकिन दोस्तों इसका एक डाउन साइड भी है, वो मैं आपको बता देता हूँ। डाउन साइड ये है कि कई दफ़ा पोर्ट्रेट <coughs> पोर्ट्रेट मोड वाला इमेज जो है सो कैप्चर हो जाता है, लेकिन वो उसके अंदर में जा नहीं पाता है और डिलीट हो जाता है अपने आप से, तो ये एक दिक्कत आ सकता है इसको एक्टिवेट रखने के बाद। इसके अलावा दोस्तों देखो, अगर आपको गूगल फोटो पसंद नहीं है और गैलरी आप जो सो डिफ़ॉल्ट गैलरी आपके फ़ोन का वो यूज करना चाहते हो एज ए डिफ़ॉल्ट में, तो उसके बाद में आपको डिसेबल करना है। हालांकि मैं इसे इनेबल रखता हूँ, ज़्यादातर मुझे ये पसंद है। ग्रिड टाइप में आप थ्री बाई थ्री रखो, बेहतरीन है। फ्रीक्वेंट फेस बंद रखो हमारे फ़ोन्स में, बाकी के फ़ोन में दोस्तों ये जैसे उतने अच्छे से काम नहीं करता है, ठीक है। अभी आते हैं यहाँ पे do not disturb need access, ये ये दोस्तों ये काम का है, इसको आप एक्टिवेट करके रखो, इसलिए कि अगर आप वीडियो के अंदर में रहते हो, वीडियो में अगर आपके किसी का भी फ़ोन वगैरह भी आता है तो दोस्तों उस कंडीशन में आपका जैसो रिंग नहीं आएगा और आपका वीडियो डिस्टर्ब नहीं होगा। तो इसके लिए ये जैसो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको एक्टिवेट करके रखो, ज़्यादातर टाइम अच्छा रहेगा। अभी आता है दोस्तों एडवांस मोड में, यहाँ देखो, यहाँ पे भी कुछ चीज़ें जैसे आपको जानने के लिए है, जैसे कि हो गया हमारे पास में एच डी आर कंट्रोल। अगर आप इसको एक्टिवेट नहीं रखोगे तो आपके पास में जो दोस्तों होम स्क्रीन पे एच डी आर कंट्रोलेबल के लिए ये ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। देखिए ये जो अभी दिख रहा है आपको H D R plus, H D R plus और H D R enhance mode, ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। हालांकि दोस्तों कुछ चीज़ें आपको व्यू फाइंडर में भी सेटिंग करके रखना होगा, जैसे कि हमारे पास में ये जो रेशियो जैसे दोस्तों देखो फोर बाई थ्री रेशियो एक डिफॉल्ट रेशियो है जिसके अंदर में आपको वाइडर व्यू मिलता है, लेकिन सिक्सटीन बाई नाइन रेशियो बहुत सारे लोग जो कंसीडर करते हैं। इस कंडीशन में होता है क्या कि आपको जो इमेज जो कैप्चर होता है वो दोस्तों आपको फुल स्क्रीन के लिए कैप्चर होता है, अपने फ़ोन के स्क्रीन के लिए। सिक्सटीन बाई नाइन रेशियो में दोस्तों आपको जो इमेज कैप्चर होता हो तो दोस्तों सिक्सटीन बाई नाइन के रेशियो में वो होता है फुल स्क्रीन में, मतलब कि आपके फ़ोन में जो फुल स्क्रीन यूज हो रहा है उसमें आपको पूरा पूरा दिखेगा। लेकिन इसके एक डाउन साइड भी है, वो है दोस्तों इसका थोड़ा सा एरिया क्रॉप हो जाना। अगर आप इसी को फोर बाई थ्री रखेंगे तो आपको एरिया जो थोड़ा वाइडर मिलेगा, तो ये आपके ऊपर में डिपेंड करता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके यहाँ पे आ, कुछ ऐसा दिख रहा है जैसे कि मोशन फोटो, तो उसको बंद कर दीजिए। अभी हमारे इस व्यू फाइंडर में नहीं है, किसी किसी कैमरे के अंदर में मोशन फोटो होता है तो उसको बंद कर दीजिए, वो ज़्यादा बेहतरीन है।
अभी आते हैं और एडवांस मोड में। देखिए यहाँ पे अगर आप एडिटिंग को लेकर के बहुत ज़्यादा ऐसे है कि आपको एडिटिंग एडिटिंग चाहिए, एडिटिंग करना है, तो दोस्तों मैं आपको एक ऑप्शन बताता हूँ, रॉ एंड जेपीजी। यहाँ पे होता क्या है कि आपका फोटो जैसे क्लिक होगा वो होगा रॉ फाइल में भी और जेपीजी में, मतलब दो फोटो क्लिक होगा। और आप जो रॉ फोटो को अगर आप लाइटरूम के अंदर में एडिट करेंगे तो आपको बहुत ही मज़े से एडिट होगा, बहुत अच्छे से। लेकिन इसका एक डाउन साइड वो है कि आपका एक एक फ़ोटो जैसे यहाँ पर पंद्रह से बीस एम बी का होगा, तो आपका स्टोरेज जाएगा, ये आपको कंसिडर में रखना है। इसके अलावा दोस्तों वीडियो में, वीडियो के अंदर में H dot two six five जो है इनकोडिंग मोड है, ये आपके स्टोरेज को कम रखता है। लेकिन दोस्तों H dot two six five जो है सो बहुत सारे एडिटिंग सॉफ्ट सॉफ्टवेयर को ये सपोर्ट नहीं करता है, तो इसलिए यहाँ पे H dot two six five और टू सिक्स फोर ज़्यादा बेहतर होता है। इसके अलावा दोस्तों एक और चीज़ है, यहाँ पे हमारे पास सोशल मीडिया डेप्थ फीचर, ये जो सो आ, हमारे फ़ोन्स में काम नहीं करता है और ये आईफोन्स के लिए आई मीन मतलब कि आईफोन वाला फीचर है। हालांकि पिक्सल के अंदर में बहुत अच्छे से काम कर रहा है, कुछ कुछ फ़ोन्स में पोर्ट में काम करता है, लेकिन ज़्यादातर पोर्ट के अंदर में ये दोस्तों काम नहीं करता है। अभी आ जाइए यहाँ पे रिजोल्यूशन। देखिए यहाँ पे मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, आपको फुल रिजोल्यूशन रखने का। ये जो सो ये लेस स्टोरेज वाला जो रिजोल्यूशन है दोस्तों बहुत बेकार है, काफ़ी कम रिजोल्यूशन कर देता है। इसके अलावा एक और चीज़, वीडियो के अंदर दोस्तों आप जैसे फोर के हमेशा ही रखो। फोर के का रिकॉर्ड करने का एक ऑप्शन I mean फ़ायदा ये होगा कि आप जैसे उसमें थोड़ा बहुत जैसे क्रॉप कर सकते हो और उसको गूगल फोटो से स्टेबल करोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि हमारे फ़ोन कई सारे फ़ोन्स में जैसे गूगल कैम जैसे यहाँ पे स्टेबलाइजेशन ई आई सपोर्ट नहीं करता, बहुत सारे में ई आई सपोर्ट करता है, तो वहाँ पर आपको डिपेंड करता है। हाँ, एक मेन इंपॉर्टेंट बिट रेट दोस्तों कभी भी ऑटोमेटिक मत रखो, बिट रेट हमेशा 50 या फिर आप 40 रखो। 50 40 अगर आपका हायर प्रोसेसिंग वाला फ़ोन है तो दोस्तों उस कंडीशन में मैं आपको 50 बोलूँगा, नहीं तो आप 100 ना ही रखो तो बेहतर है। 50 पे आपका थोड़ा स्टोरेज ज़्यादा जाएगा, लेकिन आपको जो इमेज क्वालिटी और जो वीडियो की क्वालिटी मिलेगा दोस्तों वो बहुत औसम मिलेगा। तो इस वजह से आपको मैं बोलूँगा ये चीज़। और जितने भी आपने सेटिंग किया है ये सारे सेटिंग को आप जैसे कॉन्फिग, अगर आपके पास में कॉन्फ़िगरेशन सेव करने का ऑप्शन देता है तो आप वहाँ पर सेव कर सकते हो माई कॉन्फ़िग। तो मैं यहाँ पे कॉन्फ़िग बना ले रहा हूँ और कॉन्फ़िग का भी मैं आपको एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी भी दे चुका हूँ, वो भी आप देख सकते हैं। हालांकि यहाँ पे होता क्या है कि देखिए जो मैंने कॉन्फ़िग बनाया तो यहाँ पे हम डबल टैप करेंगे, बहुत सारे गूगल कैम के अंदर में ये ऑप्शन दिया जाता है जिसमें आपको जैसे ब्लैंक स्पेस है वहाँ पे डबल टैप कीजिए तो आपको कॉन्फ़िग का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं बंच ऑफ कॉन्फ़िगरेशन मैं यहाँ पे DOWNLOAD करके भी रख सकते हो आप और अपना भी सेव करके रख सकते हो। ये रहा मेरे पास में माई कॉन्फ़िग, इसको हम रिस्टोर करेंगे और सारा का सारा सेटिंग हमारा आ गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे ए डब्ल्यू बी के लिए हमने जो एक्टिवेट किया था बटन वो यहाँ पे डायरेक्टली आ गया है। तो दोस्तों ये सारे सेटिंग आपको एक्टिवेट करके रखने ज़्यादा अच्छा रहेगा। अभी आते हैं कुछ चीज़ें जैसे कि हमारे पास में मोर के अंदर में दोस्तों जैसे हमारा हो गया स्लो मोशन। स्लो मोशन में दोस्तों आप वन बाई एट कीजिए ज़्यादा अच्छा रहता है। One by four I mean one twenty F P S में रिकॉर्ड करने के लिए ऑप्शन है, ठीक है। वीडियो के अंदर में दोस्तों अगर आपके पास में ई I S supported है तो आप ई I S support एक्टिवेट कर लीजिए, अगर नहीं तो कोई इशू नहीं है, आप जैसे जो आपका मेन कैमरा है उससे यूज कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी दोस्तों फोटो स्पेयर और इस सभी चीज़ों का यूज मैंने ऑलरेडी एक वीडियो के अंदर में कंसिडर कर रखा है। अभी दोस्तों थोड़ा बहुत हम देख लेते हैं नाइट साइड में। नाइट साइड के अंदर में दोस्तों मैं एक चीज़ आपको प्रेफर करूंगा कि नाइट साइड की फ़ोटो हमेशा रॉ के अंदर में क्लिक करें और फोकस मोड इनफाइनाइट रखें, क्योंकि नाइट साइड में जब भी आप क्लिक करते हो तो आप जैसो कुछ आपको पता नहीं रहता कि आगे वाला क्या पोर्शन क्या चीज़ है, फोकस में आ रहा है नहीं आ रहा है। तो उस कंडीशन में मैं आपको बोलूँगा कि आप जैसे डायरेक्टली उसको इनफाइनाइट रखो। और अगर आप स्टार वगैरह की इमेज कर रहे हो तो दोस्तों उसके लिए आपको एस्ट्रल फोटोग्राफी को एक्टिवेट रखना है। ये चीज़ें एक्टिवेट करने के बाद में दोस्तों एस्ट्रल फोटोग्राफी के लिए मैं एक ऑलरेडी डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूँ, उसको आप देख लीजिए, आपको काफ़ी अच्छे से वहाँ पर समझ आ जाएगा। तो दोस्तों ये एक यूनिवर्सल सेटिंग के बारे में मैं आज जो बातचीत किया हूँ वो सारे आपको थोड़ा बहुत ध्यान में रखने हैं। हालांकि मैं जानता हूँ ये सारे आपको एक बार में याद नहीं भी होने वाले हैं, लेकिन दोस्तों कई सारी चीज़ें आपको समझ आ गई कि किन चीज़ों से क्या चीज़ होता है जो बहुत लोगों को नहीं पता होता। मेरे को भी बहुत आई मीन इधर उधर छेड़छाड़ करने के बाद में पता चला है, तो वो चीज़ें मैं सोचा कि आपको भी यहाँ पे बता देता हूँ, ठीक है। तो ओके, तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो कर दीजिए लाइक शेयर कमेंट। जी हाँ, और अगर आपने मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो दोस्तों मेरे चैनल को लीजिए सब्सक्राइब। मैं रोजाना आपके साथ नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ बने हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद एंड वंदे मातरम।